नमस्कार, आइए सीखें पहचान पोर्टल से मृत व्यक्तियों के ऑनलाइन डेटा कैसे प्राप्त करें ताकि आप फॉर्म सात भरवाकर मतदाता सूची में नाम हटाए जाना सुनिश्चित करें। आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि जैसे ही इस तरह के वीडियो रिलीज हो आपके पास जानकारी पहुँच सके। पहचान पोर्टल से ऑनलाइन डेटा प्राप्त करने से पहले आपको दो चीजें अपने पास रखनी होंगी। पहली आपकी वोटर लिस्ट और दूसरा सरकारी आदेश जिसके अंदर पहचान पोर्टल के लिए आपको उपयोग करने के लिए यूजर नेम और पासवर्ड दिए गए हैं। ये आप नोट करके रखें, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। गूगल पर अगर आप पहचान राज टाइप करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट दिखाई देगी, Pehchan Rajasthan birth and death civil registration system. आपको यहाँ पर क्लिक करना है और आपके सामने ये वेबसाइट खुलेगी, Pehchan dot raj dot nic dot in. ये वेबसाइट आप डायरेक्ट भी खोल सकते हैं। सीधे हाथ की तरफ आप देखेंगे लॉगिन का आपको ऑप्शन दिखाई देगा, आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। आदेश अनुसार यहाँ पर आपको उपयोगकर्ता की एंट्री करनी है, पासवर्ड की एंट्री करनी है, स्क्रीन पर दिखाई दे रहे आपके कैप्चा कोड की एंट्री करनी है और उसके बाद प्रवेश पे क्लिक करना है और कुछ इस तरीके से आपको स्क्रीन दिखाई देगी। बीच में आप देख सकते हैं होम पेज के बाद प्रतिवेदन। आप यहाँ पर जैसे अपना कर्सर रखेंगे या फिर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपको दिखाई देगा प्रगति रिपोर्ट रजिस्ट्रार। आपको प्रगति रिपोर्ट रजिस्ट्रार पर क्लिक करना है और ऐसा प्रगति रिपोर्ट का प्रारूप आपको दिखाई देगा। अगर आप शहर की चाहते हैं तो आपको शहर सेलेक्ट करना है, ग्रामीण चाहते हैं तो ग्रामीण सेलेक्ट करना है। आपको किसी निश्चित तारीख का चाहिए तो आपको यहां पर पहले सेलेक्ट करना है। अगर आपको प्रविष्टि पता है तो आपको यहां पर सेलेक्ट करना है। इस वीडियो में हम देखेंगे दो डेटों के बीच में या दो तारीखों के बीच में कुल कितने डेटाबेस हैं वो हम कलेक्ट करने का प्रयास करेंगे। आपको रजिस्ट्रेशन दिनांक पहले सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप यहां पर सेलेक्ट करेंगे आपके सामने इस तरीके से कैलेंडर खुलेगा। पीछे जाना चाहते हैं तो आपको इसको दबाना है, आगे जाना है तो आपको इसे दबाना है। यहां पर क्लिक करते आपके सामने महीने खुल जाएंगे, उसके हिसाब से आप अपनी डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि मैंने इसके अंदर एक निश्चित डेट सेलेक्ट की है। इसके बाद आपको किस डेट तक लेना है डेटाबेस आपको यहां से सेलेक्ट करना है। जैसा कि मैंने इसके अंदर 1 नवंबर से लेकर 10 नवंबर तक सेलेक्ट किया है। इसी तरीके से आप जिन डेट्स के बीच में आप कुल डेटाबेस चाहते हैं आपको इन दो तारीखों के बीच में सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद प्रवेश करने पर क्लिक करना है।
कुछ समय के लिए आपको वेट करना पड़ेगा और इस तरीके से आपके सामने रजिस्ट्रेशन डेट के हिसाब से पूरा डेटाबेस खुलकर आएगा। आप जिस ज़िले की चाहते हैं आपको यहाँ सर सेलेक्ट करना है, बाकी के लिए आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे कि ये रहे बाकी जिलों की लिस्ट। आप जिस ज़िले की चाहते हैं आपको वो जिला सेलेक्ट करना है। इसमें मैं हम जयपुर का देखेंगे, आप जिस ज़िले के हैं उस हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ज़िले की डेटाबेस जानकारी के लिए आपको उस ज़िले पर क्लिक करना है, टिक करना है, जैसा कि मैं जयपुर पर क्लिक कर रहा हूं। और फिर आपको कुछ समय के लिए वेट करना पड़ेगा और उस ज़िले की यहां पर आपको पंचायत समिति या शहरी निकाय की लिस्ट दिखाई देगी। यहां पर हम फिर देखेंगे जयपुर हेरिटेज में क्लिक कर कर कि यहां पर डेटाबेस कैसा है। आप जिस ज़िले की चाहते हैं उसी हिसाब से आप इनमें कोई सा भी क्लिक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जयपुर हेरिटेज पर क्लिक कर रहा हूं और ये रही आपके सामने रजिस्ट्रार की लिस्ट। बाकी लिस्ट के लिए आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे जाने से पहले आपको ध्यान देना है मृत्यु, ये वाला कॉलम आपके काम का है। हम देखते हैं बाकी लिस्ट में नीचे जाकर, और ये रही बाकी लिस्ट आपके सामने। इनमें से आप जिस किसी का भी डेटाबेस चाहते हैं वहां पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि यहां पर आप देख पाएंगे ये रहा आपके सामने, क्योंकि ये हमारा कॉलम है मृत वाला, हम इसकी जानकारी लेने की प्रयास करेंगे। आपको यहां पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही दोस्तों इस तरीके से जानकारी आपके सामने दिखाई देगी। मृत्यु रजिस्टर, और यहां पर रहेगा पंजीकरण संख्या, रजिस्ट्रीकरण की दिनांक, मृत्यु की दिनांक, मृतक का नाम, मृतक के पिता का नाम, पति या पत्नी का नाम, माता का नाम। और दोस्तों यहां पर आपको काम आएगी आपकी मतदाता सूची। जो जानकारी यहां पर दी गई है आप अपनी वोटर लिस्ट से मेल करें, आपको कंफर्म होगा कि ये वही व्यक्ति है। इस तरीके से आप जानकारी ले सकते हैं। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी दोस्तों। ऐसे अपडेट लेकर दोबारा हाजिर होऊंगा। चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जैसे वैसे वीडियो रिलीज हो आपके पास जानकारी पहुंच सके। सुरक्षित रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।